Hello dear students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें डिस्कस करेंगे EMC worksheet number 29 for class ninth to twelfth. ठीक है, नाइन्थ टू ट्वेल्थ के सभी बच्चों के लिए EMC की worksheet शेड्यूल की जाती है और ये आपकी जो है ट्वेंटी नाइन्थ worksheet है EMC की, जिसमें हम करेंगे गिरकर संभलना, जिसका ये पार्ट टू है। पिछले पार्ट में भी हमने इसी टॉपिक पे डिस्कस किया था। सो worksheet शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो देखिए क्या दिया गया है, गिरकर संभलना पार्ट टू है, बाउंसिंग बैक फ्रॉम फेलियर्स, यानी जो हमारी फेलियर्स होती हैं, हमारी जो असफलताएं होती हैं, उनसे कैसे हम जो है बाउंस बैक कर सकते हैं, यानी कैसे हम अपने आप को संभाल सकते हैं। जैसे जो कहा जाता है कि गिरकर संभलना, तो ये वही worksheet है, गिरकर संभलना, यानी अपनी असफलताओं से सीखना। दैनिक जीवन में किसी काम को करते हुए कभी हम कामयाब हो जाते हैं तो कभी नहीं भी होते। ऐसा बहुत बार हमारे साथ होता है कि हम कोई काम शुरू करते हैं लेकिन कुछ परिस्थितियां ऐसी होती हैं कि हम उसमें कामयाब हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं। ठीक है, तो यह क्या है, एक सामान्य सी बात है। कभी-कभी हमें एक ही बार में सफलता नहीं मिलती। ठीक है, यानी चाहे आप कोई भी काम ले लीजिए, मान लीजिए आप मैथ्स का कोई टॉपिक पढ़ रहे हो या किसी भी सब्जेक्ट का कोई टॉपिक है, आपको एक बार नहीं समझ आता, आप दूसरी बार कोशिश करते हो, दूसरी बार भी नहीं समझ आता, आप तीसरी बार पढ़ते हो। यानी ये ऐसा जो है डेली रूटीन में बहुत बार होता है कि हम एक बार में सफल नहीं होते। किचन में काम कर रहे हैं हम अगर कोई, ठीक है, तो वहाँ पर भी हमारे साथ ऐसा होता है कि कोई जो है अगर हम कोशिश करते हैं कुछ नया ट्राई करने का, एक बार में ठीक नहीं बनता, दूसरी बार में बिल्कुल इम्प्रूवमेंट होता है, क्योंकि पहली बार हम सीख जाते हैं कि हमने हमने गलती कहाँ की थी। ठीक है, इसी तरह आप जब प्रैक्टिस करते हो कोई भी न्यूमेरिकल सॉल्व करने की या इसके अलावा मैथ्स के क्वेश्चन सॉल्व करने की, तो आप जो है लिख के देखते हो और लिख के देखने से क्या होता है कि आप उस चीज़ को बहुत अच्छे से समझ जाते हो और नेक्स्ट टाइम आपको ध्यान रहता है कि आपने फर्स्ट टाइम गलती कहाँ की थी। ठीक है, तो ये तो आप स्टूडेंट लेवल की बात कर सकते हो। बाकी हम अगर और भी अपने जीवन के एग्जाम्पल लें तो बहुत सारे एग्जाम्पल अगर आप देखोगे तो आपको मिल जाएंगे। जैसे हम साइकिल सीखते हैं तो साइकिल एक बार में तो नहीं आती, हम बार बार प्रैक्टिस करते हैं और फिर जब आ जाती है तो फिर चाहे आप कितने दिन साइकिल चलाओ भी ना, क्या कभी भूलते हो? कभी नहीं भूलते, ऐसा होता है ना। ठीक है, तो देखिए नाकाम होना और बार बार नाकाम होना हमें अपनी गलतियों से सीखने का अवसर प्रदान करता है। गलतियों से सीखकर हम हम काम को भविष्य से बेहतर तरीके से कर पाते हैं। इससे हमारा आत्मविश्वास तो बढ़ता ही है, साथ ही काम करने की इच्छा शक्ति भी क्या होती है, सुदृढ़ होती है। यानी हमारे अंदर आत्मविश्वास बढ़ता है, इच्छा शक्ति बढ़ती है उस काम को करने की। क्या आपको मालूम है दुनिया के बड़े बड़े आविष्कार इसी प्रकार हुए हैं।
असफलता और नाकामयाबी हमारे अनुभव को विस्तार देती है और हमें सोचने को प्रेरित करती है कि कहीं जो है कमी कहाँ रह गई, ठीक है। तो असफलता और जो नाकामयाबी है वो क्या है, वो हमारे अनुभव को एक तरह से बढ़ाती है कि हमें काम जो है वो किस तरह से करना है, और हमारी सोच को प्रेरित कर, करती है कि जो हमने असफल हम हुए हैं तो हमारे अंदर कहाँ कमी है। उसके बाद देखिए, थॉमस अल्वा एडिसन हज़ार बार प्रयास करने के बाद ही बल्ब बना पाए थे। एक बार उनसे किसी व्यक्ति ने पूछा, इतनी बार नाकामयाब होने के बाद भी वह रुके क्यों नहीं? तो सभी बच्चों ने थॉमस अल्वा एडिसन का नाम सुना है कि वो हज़ार बार उन्होंने प्रैक्टिस की थी तब जाकर वो जो है बल्ब बना पाए थे। तो एक बार उनसे किसी ने पूछा था कि भाई इतनी बार जो है तुम नाकामयाब हुए हो तो तुम इसको छोड़ क्यों नहीं देते? तो उन्होंने बड़ा ही सकारात्मक उत्तर दिया था कि मैंने, मैं ये क्यों सोचूं कि मैंने, मैं हज़ार बार फेल हुआ हूँ, मैंने हज़ार जो है ऐसे तरीके खोजे हैं जिनकी मदद से बल्ब नहीं जलाया जा सकता, नहीं बनाया जा सकता। यानी ये उनके जीवन की एक सकारात्मक सोच थी। तो एडिसन ने जीवन में धैर्यपूर्वक किए गए निरंतर प्रयास क्या हम अपने किसी अनुभव को याद दिलाते हैं? तो क्या इस तरह के प्रयास जो है आपने भी अपने जीवन में कभी किए हैं? तो आइए एक गतिविधि करते हैं, असफलता एक अवसर। ठीक है, तो आप अपनी ज़िंदगी में कोई ऐसा उदाहरण सोचें जब आपको किसी तरह की कोई जो है असफलता मिली हो। तो आपको इसी तरह की कोई असफलता अगर आपको मिली है तो वो आपको लिखनी है। अब आप इस असफलता के तमाम बिंदुओं को सोचते हुए नीचे दिए गए सवालों के माध्यम से अपने विचार अपनी नोटबुक में खुलकर लिखें। ठीक है, तो आपको अपने विचार जो है अपनी नोटबुक में लिखने हैं। फर्स्ट क्या है कि आप कब असफल हुए, यानी जो जब भी आप असफल हुए वो आपको यहाँ पर लिखना है कि आप जो है कब जीवन में असफल हुए। ठीक है, तो सबके साथ अपना अनुभव जो है सबका अलग होगा। तो यहाँ पे मैंने उदाहरण के लिए लिखा है कि मैंने एक मॉडल बनाने की कोशिश की लेकिन बार-बार प्रयास करने पर भी वह काम नहीं कर रहा था। तो आपके टीचर्स आपको मॉडल बनाने को देते हैं तो बहुत बार ऐसा होता है ना कि हम एक बार में उसको देखकर भी नहीं बना पाते, उसके लिए हमें अभ्यास करना पड़ता है और कई बार हमारा कितना ही अभ्यास कर ले हम लेकिन वो काम नहीं होता है। तो ऐसा जो है हमारे साथ होता है कि टीचर ने हमें वर्किंग मॉडल दिया लेकिन बार-बार प्रयास करने पर भी वो नहीं बना। जब आपको असफलता का सामना करना पड़ा तो आपको कैसा लगा, आपके अंदर किस तरह के विचार आए? तो जब मुझे इस असफलता का सामना करना पड़ा तो बहुत बुरा लग रहा था, मन में आया कि इसको छोड़ दूं, यह मुझसे नहीं होगा। तो ऐसा मन में आता है जब खुद ही हम असफल होते हैं तो अच्छा नहीं लगता है और मन में ये भी आता है कि हम जो है इसको छोड़ दें, ठीक है, कि ये हमसे नहीं होगा। क्या चीज़ थी जिसने आपको उस असफलता से उभरने में मदद की? तो ये क्वेश्चन आप लिखते रहेंगे, ठीक है ना। यहाँ से आप क्वेश्चन लिखना शुरू कर देंगे। क्वेश्चन एक है, क्वेश्चन दो है, ये क्वेश्चन तीन हो जाएगा आपका।
क्या चीज़ थी जिसने आपको उस असफलता से उभरने में मदद की? तो मेरे आत्मविश्वास और दृढ़ निश्चय ने मेरी इस असफलता से उभरने में मदद की और मैंने निश्चय किया कि जब तक मैं सफल नहीं होता मैं इस पर काम करता रहूँगा। ठीक है, तो मेरा जो आत्मविश्वास था, मेरा जो दृढ़ निश्चय था, मैं उसने जो है इस असफलता से उभरने में क्या की, मेरी मदद की। और मैंने यही सोचा कि मैं बिल्कुल हिम्मत नहीं हारूंगा और जब तक मेरा ये काम पूरा नहीं होता मैं इस पर अड़िग रहूँगा। आपने उस अपनी उस असफलता से क्या सीखा? तो आपने जो है अपनी उस असफलता से क्या क्या सीखा? मैंने अपनी असफलता से सीखा कि हमें कभी भी जो है वो हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। ठीक है, कि हमें कभी भी हिम्मत नहीं हारनी चाहिए और अपने अंदर एक विश्वास रखना चाहिए। विश्वास किस बात का कि अगर हम बार बार प्रयास करेंगे तो सफल अवश्य होंगे। ठीक है, तो करत करत अभ्यास के जड़मति जड़मति होते सुजान। तो हमें कोई भी काम जब हम करते हैं, असफल होते हैं, तो हमें उसका बार बार अभ्यास करना चाहिए जिससे हम जो है उस काम में ज़रूर से ज़रूर सफल होंगे। क्या हम जान पाए कि असफलताओं से सीखने वाला एक व्यक्ति असफल होने के समय भी समूह में सकारात्मक माहौल बनाता है, जबकि दूसरों को दोष देने वाला व्यक्ति समूह में नकारात्मक भावना पैदा करता है। क्या हम समझ पाए कि असफलता के बावजूद किसी काम को छोड़ने की बजाय लगातार उस पर लगे रहना हमारे लिए किस तरह ज़रूरी है कि हमें जीवन के हर क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए मदद करता है। सोचिए कि अगर हम अपने मन में ये ठान लेते हैं कि हम इसमें सफल नहीं होंगे तो हम उस काम को वहीं पे छोड़ देते हैं। ठीक है, तो देखिए ये तो हम पहले ही सोच ही चुके हैं कि ये काम नहीं होगा, लेकिन अगर हम उसके ऊपर और प्रयास भी नहीं करेंगे तो एक तरह से क्या होगा, एक तरह से हम जो है पूरी तरह से हम अपने मन से हिम्मत हार चुके हैं और वो वो काम नहीं, फिर जो भी काम होगा आगे भी दूसरा काम हम करेंगे तो कहीं ना कहीं हमारे मन में फिर एक न, जो नकारात्मक सोच है वो आती चली जाएगी कि हम कोई भी काम नहीं कर सकते। ठीक है, इसीलिए हमें कोई भी काम है उसके लिए अपने पूर्ण प्रयास करने चाहिए। ठीक है, किसी भी डिसीजन, किसी भी नतीजे पे जाने से पहले। उसके बाद देखिए, ठीक है, तो यहाँ तक थी आपकी worksheet. आई होप सभी बच्चों को EMC की जो worksheet है वो यहाँ पे आपको पसंद आई होगी और आपने यहाँ से बहुत कुछ सीखा होगा। क्लियर? अगर वीडियो आप बच्चों को अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। So thanks for watching students, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ। Take care, have a nice day.